लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें लेटे सकत्रा हिस Voice P लेटेस्ट guy हुआ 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 है हुआ हुआ है कि अंग्रसों के जमाने में राजगड़ एक बहुत बड़ी जागिर हुआ करती है आज में वहां पुराने जागिर्दारों की हवेली उजार पड़ी है हुआ है हम ने उस हवेली को खरीद किया है हम चाहते हैं कि उस हवेली को तबदीलिया करके वह एक हालिशान होटल बना जाए किस तरह की changes चाहते हैं आप उन पर कितना खर्च आएगा गुड हम चाहते हैं कि काम जल्दी से जल्दी पूरा हो इसलिए हमने आपके आश्राम की से इट बुक करा दिया राजगर में असिस्टेंट निदेर प्रखाश आपको रिसीव कर लेगा कब लटेगा बेटा मां हफता भर लग सकता लेकिन परसो लड़की वाले तुझे देखने आ रहे हैं उनको मेरी फोटो देखा दा ना फोटो अरे कैसा सरफीरा लड़का है ये जाना कैंसल नहीं कर सकता बिलकुल नहीं मैं चाहती हूँ जल्द ही इस घर में पहू आ जाए ब बेटे तुम अपना जाना कुछ लोग स्टाल नहीं सकते नाई पिता जी कंपनी का बहुत जरूरी कान है लेकिन जाका रहे हो राजगर राजगर ये तो बहुत ही अच्छी बात है लड़की वाले भी राजगर के पास ही रहते हैं तुम जाकर उन्लों को से मिलने ना वो त जलता हूं और के ती दूर है ये राजगर हवेली बस कुछ 15 किलोमेटर है दिंडलने तक पहुंच जाएंगे लगता है जबरदस तूफान आने वाला है तूफान और इस सीजन में ना ममकिन है भाई में इस इलाके में बहुत दिनों से रह रहा हूं मौसम बहुत अच्छा आज़ो कर दो बड़ी भी दान हुए है रोशनी तद लिए रजवाड उजड़के कोई देखबाल करने वाले मिया सिर्थ एक भूड़ा चौकिदा रहता है कर दो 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 दरवाजा किसने खोला है मैंने दरवाजा खोलने की कल अंदर है वह बाबा यह आकिटेक्ट साहव हैं जिनके आने की अच्छा अंदर आये आये शुक्रिया कर दो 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 करो तुम यहां थोड़ी देर आराम से बैठो और जरह रिलाक्स को कम कमर रिलाक्स कि अब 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 तुने भी कोची की सुनी नहीं तो सुनील, मैं आसे रिलस, आरामकरू प्टेगी उरे डिमालो schmeाज हो अो, सब्वाइब सुरिया यालो अो, ऑुर में, को स्क्राहएब FRE elf ए breaker हुआ है Zenon नर ध कंनो तो काल क्या है यह अरे यह तो किसी द्याहती लड़की के पाउं का कड़ा है हाँ अगी अगे जहां नाम था उसका नाम का है उस रोज भी ऐसी तुफ़ानी रात थे किस रोज अज गयों का तेकल परगाश तेका नहीं वह गई है लेकिन सुनी पेराज़ा तु बंद है सुनील जब सब यहां हो न तुम्हें कुछ हो गया है चलो मैं तुम्हारा कमरा देखा था तुम्हें कम कैज से कि देख रहे हैं कि यह लेका कर देख रहे हो तुम हां यह कूंध के दबें जो मैंने लगाये थे चाहिए तुम लेकिन तस्थीर तो बहुत परानी होगी यह मैंने जानता लेकिन यह दब मैंने लगाए थाकूर बलबीर सिंग यह यहां के आखरी जविदार राजा थे यह उनी की तस्वीर है लेकिन सुनील को यह तुम है कैसे माल हुआ यही मुझे नहीं पता लेकिन यह ठाकूर बलबीर सिंग है और वह खुन के धब्बे अपने हातों से उस पड़ लगाए है कि अज़िए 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 मुझे याद आ रहा है सब कुछ याद आ रहा है नाजाने कब की बात है यह शायद मेरे पिछले जनम की जब मैं इस पहाड़ी इलाके में फॉर्स ओफिसर बनकर आया था शायद किसी त्योहार का दिन था वो अजी सुनिये टीसी साथ यहां कोई सवारी नहीं मिलेगी अच्छा यह बताए यह फॉर्स ओफिस कितना दूर है चार कोस चार कोस इस तरफ इस तरफ किस तरफ इस तरफ इस तरफ इस तरफ शुक्रिया क्या हुआ कोच्वान गाड़ी क्यों रोक दी में साथ कोई रास्ता रोक कर खड़ा है बड़ा ही धीच है धीट नहीं मेरा नाम विने है विने आप शयद राजगर जारी है मुझे भी वहीं जाना है साथ में लेट चलिए बड़ी महरवानी होगी कुमर जी की बगगी में सवार होना चाहते हो तुम्हारी शामत तो नहीं आई जी नहीं अकेला ही आया हूँ सिर्फ एक शीट चाहिए एक दिल्चस पादमी हो बैट जाव अगे में शुक्रिया लेकिन मेम साब अगर सरकार को मालूम पड़ा कि मैंने किसी अरे गेरे को कुमर बलबीर से आप उनकी क्या लगती है कुछ भी नहीं फिर आप इस बगगी में कैसे मुद्दत से उनकी हवेली में भी हूँ फिर भी आप कुछ भी नहीं लगती बड़े भोले हो तुम शायद राजगर पहली बार आ रहे हो जिया नवी पोस्टिंग है जंगलात के मह अच्छा इन जंगलात में तरह तरह के जानवर हैं उन्हें भड़का नमत मैं शेर चीतों से नहीं रहता है शेर चीतों से भी ज्यादा खतरनाक हैं ये दो पैर वाले दरिंदे यानि आदमी मैं उन दरिंदों को भी काबू कर सकता हूं ये तुम्हारा होस्ला बोल रहा है लेकिन तजुर्बा कुछ और ही सिखाएगा ये तो वक्त ही बताएगा मैं साब कि तजुर्बा किसको क्या सिखाता कोच्वान गाड़ी रोको ये गाड़ी क्यों आपने रोकवाई आप उतर ही है क्या जी नहीं आप उतरेंगे आपका फॉरेस्ट ओफिस उधर है और मेरा रास्ता इधर ओ भॉफ भॉफ शुकरिया आपका जी बहुत बहुत शुकरिया अच्छा तो बिर्जु साहब जी साब ये तो बताओ के आपको ख़ब नहीं की गई थे हमारे आने की घोड़ा पंक्चर हो गया था इसाइकल पंक्चर हो गया थी नहीं साब सची बात यह है म मैं भूल गया था भूल गया था चलो कोई बात नहीं कोई चायवाई का इंतजाम हो सकता है बिर्चु साथ अब ही लाया साथ ठाकुर को ठोकर लगई भाफ करना ठाकुर साथ किसके तस्वीर की गारी जादीर सहाब कुवर बलबीर सिंग जी की इनकी मरजी के खिलाफ साथ यहां का पत्ता भी नहीं इलसकता किस ने तागी यह आप से जो पहले आफिसर थे ना उनहांने लेकिन जे तो सरकारी दफ्तर है उतारों से ऊधर ये उतर ये बेर्जो साफ करहा कि हमारे कुवार जी की तसमीर किसके हुक्वेंते उतार रहा है मेरे हुक्मति यह दफ्तर पुमर जी की जागीर नहींarma आते ही कुवार साफ की तस्वीर हटाने लगे दूसरे आफ क्सेर तो try to स्लाम करने हाजिर हो जाते हैं मैं यह सलाम करने नहीं काम कर Talking काम नहीं रेंजर साब एक छोटी सी बात कहूं आपसे हमारे सरकार के ताबेदार बनके रही है इसी में आपकी भलाई है बैल मोल लोगे तो पश्टाओगे नसीहत देना छोड़ी और यह बताए क्या कौन है मैं मैं सरकार का खास आदमें हो खास आदमें हां तो खास तोर से याद रखो कि आएंदा इस दफ्तर में आना हो तो सिर्फ इजाज़त लेकर ही आओ अब तुम जा सकते हां से आपकी तस्विर उतार फेंगी आता ही हावा में उड़ने लगा कोई बात नहीं अभी नया है ना कुछी दिनों में अपना काम समझ जाएगा तब तक जंगल के कटाई रोग दो देम सेंग काम जारी रखो हां उस रेंजर से घवराने की कोई जरूरत नहीं है जो ज्यादा उंचा उड़ने की कोशिश करता है उससे हम जमीन पर ले आते हैं आप देखा निशाना हमारा सदा ला जवाब है कुमर जी वरना मैं क्यों शिकार बनती आपकी तो वह नया रेंजर मिला था तुम्हें रस्ते में कैसा है वह यह उन पुराने रेंजर उसा नहीं है जिन्हें आप आसानी से बस में कर लेते थे। यह कुछ और ही तेवर रखता है तेवर कभी तुम भी तो रखती थी कर लिया ना बस में मेरी बात और है मैं तो एक नादान हेतनी थी फज गई लेकिन राजा जी इस बार आपकी टक्र में एक मर पच्चा है लगता है कुछ कर दिखाएगा एक मामूली रेंजर क्या कर दिख देखा साब एक दर्फ तोर गिरा दिया यह सब ठाकुर गया अदमी है जी हां साब आई यह बंद करो या कटाई बंद करो वह कटाई तुम कौन हो सरकारी अफसर हूँ और यह तमाम जंगल भी सरकार के हैं यह तुमारे कुमर जी की जागीर नहीं है समझे रेंजर बाबू यह फूफा करने से पहले दफ्तर जाके नक्षे देखो नक्षे पिछले अफसर ने रिश्वत खाकर यहां के नक्षों में हेरा फेरी की है इसलिए मैं हैड ऑफिस से असली नक्षे अपने साथ लेकर आया हूँ नक्षे पहले सभी लाते हैं जो बाद में रद्धी में वि जरुम है जो पेर कार देगा उसे जेल जाना पड़ेगा जो ये सर तुम दफ्तर जाओ जी मैं आगे मुयाना करके आप तो जी साब सुना नहीं मैंने नहीं कहा है साब ने कहा है हुआ जारी हुआ जारी आजार doe आजारी आजारी हाचार व हाचारो आचा जब आचा है कर आच कर दो किर डिजारे च्छका चुक च्छका चुक च्छका चुक अरे बिर्जू जी सरकार जंगल में जड़ने की किनारे गाना कॉन गया करता सबेरे सबेरे बुलबुल दुपहर में कोयल और रात में उल्लू साब मैं इंसान की बात कर रहा उल्लू मैंने लड़की को गाते सुना है आप मीठी आवाज थी मीठी आवाज लड़की लड़की खूब सूरद भी होगी कि अब भी हो सकता है ना ठीक तरह उसे देखने पाए क्यों उसने लैप बुझा दिया था क्या लैंप कैसे यह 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 रॉसनी वाला लैंप साहब कुछ लड़कियां जरा सरमीदी होती है ऐसे बकत में उन्हें रॉसनी नहीं चाहिए होती है क्या बखवास कर रहा है यह बात मैंने आज तक किसी को नहीं बताई और नमरते दम तक बताऊंगा तो तुम समझते हो कि पिछली रात यहां कोई लड़की आई थी अरे साहब मेरी तरह आप भी जवान है और जवानी में ऐसे गुद्टों खिला ही करते हैं तो मैं बेहुदा बाते तो नहीं कर रह आउँ यह हों नीकित कह रही है किसी जरने पार वाली लड़की कि है कि ऍसमा कलिया तेयज हवा के जोके सी method होई सिधा मुझत्य पांचे दें मगर इस मगर इस उड़नी के पीछ Verfu accumulated आप घयाने के ऊस पार मत चले जाईएगे गा वरनक खटिया पर कि वापसी होगी क्योंकि राजगड़ वालों की और जरने के उस पार वालों की जानी दुश्मनी है साब ऐसा क्यों इसलिए कि वो लोग इस जंगल के पुराने बाशिंदे हैं कभी जरने के दोनों तरफ के लागों पर उनके मुख्या कराज था मगर कमर सहाब आपने अंग्रेजों को मसका लगा लगा कर जरने के इस तरफ की जमीन अपने कफ़े में कर ली बस फिर क्या था वो लोग भाले और कुलाड़े लेकर टक्कर पर आ गए इस तरफ बंदू के थी इधर से ठाकर ने ठाएं से बंदूख चलाई विचरा उधर का मुख्या धेर ह सब्सक्राइब बढ़ी अब इसंक इस way व्याँ तायद में अब राजगड़ वालों के फून का प्यासा सरकार आप अब फाँने से भी जरने के उस पार मत जाएएगा बूले सित नहीं जान बूच कर जारा हूं आज यह अरे ह龃 अरे सपर क्यार हुए बरेसा सब्गर्य कर दोग कर दोगे से दिंग कर दो आजिन कर दो कर दो आजिन कर दो कर दो आजारे, आजारे, आजारे आजारे, आजारे आजारá जनम जनम दीख्या से एकिया तिरे लात नहारे जनम जनम की 80 अखिया तेरे माट नहारे कितनी सावाद बीत रहे बीते गए बहारे जनम जनम की 80 अखिया तेरे माट नहारे इतनी सावर बी गए बीते गए बहारे आजा रे, आजा रे, आजा रे आजा, आजा, आजा मूदर आजा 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 आनी psychology हर फाबन में संद पियां के सखियां खेले फा हम बिरहा में चले अके में कैसे हमरे भाग ऐसी रंग रंदीली रुत में अब तत मन को मारे चनम चनम दे ख्यासी अक्रियां तेरे बाट निहारे इतनी सावट भी गए दीती कई बारे आजारे है आजारे है कर दो हाँ मॉप टुर्ण बार्जा झा veteran है जूर को यलिया, दुह को बोले, मरहान को तरखाए हा की तौरा में सजनों दुहारे, अब लौने हो कब ख़ब ख़ब आए हाई तो, फिर भी कभी लहारे कितनी सावच भी कई, बीदे कई बहारे चनम चनम के प्यासे अखिया तेरे बात निहारे इतने सागन बीटर बीटी कई बहारे आजारे, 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 आजारे कर दो चोरी कर रही थी पर यह ओरनी मेरी है बाबुजी मांग लेती चुराने क्यों लगी मांगते डर लगता था क्यों मेरे सर पर सीम तो नहीं नहीं ओरनी दे दो ना बाबुजी क्या नाम है तुबार मेरे चंदर मुखी क्यों की लगतार मेरे तुबाइ़ कि लगतार लगतार मेरे जरत लगतार थी बंवां आदे नहीं है कि आदे पाल बादे आदे और लगतार दे जानवर किसको कहा घोड़े को नहीं सवार को आज तक हमारे सामने किसी ने जुबान खोलने की कुछ ताखी नहींगी तुम्हारी ये जुरुत ठेरिये सरकार ठेरिये ये अंग्रेज बहाद्दूर का आदमी है नया रेंजर नया रेंजर बड़ी तारीफे सुन चुका हूँ आपकी मैंने भी बहुत कुछ सुनाया आपके बारे में उदर कहां से आ रहे हैं आप कहीं जरने पार तो नहीं गए थे जी हां गया तो था मत जाया कीजिए वहां बड़े खतरनाक लोग रहते हैं उस तरफ खतरनाक लोग तो इस तरफ भी हैं हमसे दोस्ती करके हर खत्रे से बचे रहेंगे आप कभी हमारी हवेली पर भी हाजरी दीजिए वक्त मिला तो जरूर आउंगा शुक्रिया अब माई मैं मैं तुम्हें छुड़ देता हूं कि देजू तुम्हारे साब तुम्हें छुट्टी तो देदेंगे ना मेरे साहब अब मेरे साहब मेरी जेव में हैं यहां तो नहीं है अब तुझे दिखाई नहीं देंगे मैं जब चाहूं साहब से छुट्टी ले लूं और जब चाहूं साहब की छुट्टी कर दूं सच य करें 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 कि आज अगर आप चुटी दे तो मैं जूले में चुटी मांग रहा है शर्म आती तुम्हें स्युक्त शर्म आती है सअब बहुत शर्मीला हूं रही है अगि सानपूर का मेला बहुत मशुूर है दूर दूर से लोग मुझे नहीं जाना है शौर मैं तो बहुत puppies आज डेचिका हूं जाबे क्या का मैं मक्खे से कह रहा था या जाबे बहुत मक्खी है यहां पर इसके मस्क्याओं साब वो ओड़नी जर्ने पारवाली की लोटा दिया आपने भाद भाद की ओड़निया चुनरिया लहंगे आते हैं मेले में चूडिया खंखनाती है और हास्तोर से जर्ने के पार वाली हर ऑड़नी आकर मेले में लहाती है सहाब अब जाओ मैं मेले में अरे बाबातु आप कहते हैं तो मैं नहीं जाता हूँ जाता हूँ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है है यह तो तुमने भांग पी रखी है क्यों पते क्या करेंगे जूले पर बैट करते हैं तुझा ही ढूंड रहा था चंदा रानी अड़ी सुन्दर चूडियां देखिए चल तुझे पहनाओ तूही पहन ले मैं घूंफे कराती हुआ है चूडियां पहनूं आशी करती है एक दिन माई तेरा घरवाला बनूंगा मेरा घरवाला तो कोई राजकुमार होगा हां साथ समंदर पार से आएगा मुझे लेने जमीन में कार दूंगा अगर समंदर पार से आया तो इस जनम में तो सिवा मेरे किसी और की होई नहीं सकती अच्छा तो जा मेरे लिए वह वाली लाल चूडियां लेया सच हां जाना हो प्रहों हो यहां, यहां, हो यहांगी, यहांगी हो यहांगी। हुआ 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 है हुआ है हुआ हुआ है शाट शाट के इन आँखो की गजरिया के जालन जवानी तरफाए मल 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 की है खरकी चुनरिया कि जितना संभालों गिर जाए चल चल कि इन आखों की दगरिया जालिम जवानी तड़ पाए मल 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 की है हल के जुनर कि जितना संभालों गिर जाए चल चल कि इन आखों की दगरिया चल चल कि इन आखों की दगरिया अपने ही चर्चर्मन वापा कोसु काहिको निकली फिरे बजर्या किसनी नजर्यों के दिल चलाए चलनी हो गई मोरी चुनर्या निकर सकिर नहीं भाग नजाए मुही करके वो जखनी खाए चल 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 के इन आखों के दगरिया रुक मजु बनके ही रन्या रुक मजु बनके ही रन्या कनया दोरी नगरी में आए एक जलक बस दर्स दिखा दिखाए चुनरी में मुखडा चुपाए रुक मजु बनकी ही रन्या रुक मजु बनकी ही रन्या अपना भी दिल है देम दिवाना तुम्रा अकेला दोश नहीं अपना भी दिल है देम दिवाना तुम्रा अकेला दोश नहीं आया कहां से जाना कहां है इतना भी अब तो होश नहीं तोहरी नगरिया की फुल्जी जगरिया हो तोहरी नगरिया की फुल्जी जगरिया जैसे जो गनिया हो लट फुल जाए रुख रुख मधुबन की हिरनिया रुख रुख मधुबन की हिरनिया दर्टी चले आकाश को छूने अधरती चले आकाश को छूने लेके उठे जब तु अंग्राई कितना है भूला परदेशिया पुरी अकल्प में सर्माई होते हैं जवानी के दिने से जैसी चिड़या के परलग जाए चल चल के इन मापों के गगरिया के जालिम जवानी तरबाए मल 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 के हाकी चुनरे आके जितना संभालों गिर जाए मधुपन की ही रनी अपन या दोरी नगरी में आए ओ एक जलक बत दर्स दिखा देखाए चुनरे में मुख्रा चुपाए जर चुपाए जर झालक बताए जर चुपाए जर चुपाए जर चुपाए बाबुजी क्या हुआ बाबुजी अरी कुछ नहीं हुआ परदेशी देशी पी गया है बटकी की जटकी लग गई है मसीनरी बराबर चल रही है ठीक हो जाएंगे ना अरी साम तक बिल्कुल ठीक हो जाएंगे नसा उतर जाएगा है लेकिन ये सब तू क्यों पूछ रही है समझा मल मल की चुनरिया मलक मलकी है फलकी चनरिया जोकर लगना जाए पर चल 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 के नेनों की गगरी बटी फूट दिखाए चल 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 नेनों की चल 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 सिल उरियार्ण कि आरेख लिए आ कि तरेख थे कि नेव बेखे जू से लिए ने वरेखं़ा चल चल जल किन आखों की कगरिया अहीं भबूजी ऑपूजी तुम याहां क्या कर रहे हो बाबूजी अँखे कोलो न किस से बात कर रहे हैं ये विचरा तो बेहोश है मैं इसे उठा लाया हूं नदी में डूब रहा था नदी में। लेकिन इन्हें तो वो क्यों तु इस पर्दे से कुछ जानती क्या नहीं नहीं हाँ भाईया क्या मेले में आये थे बाबु जी पाची नहीं की मैंने सिर्फ नाची गाए इनके साथ फिर ये मटकी का भंग पीकर लुड़क गए चलो ठीक ही जाकर मेरा वो जड़ी बुटी कर दबा ले आप अच्छा भाईया बाबु जी बाबु जी कौन है आप भाईया है मेरे और सारी बिरादरी के मुख्या भी यहीं तो तुम्हें उठाकर लाए थे नदी से पर बाबु जी तुम नदी में कैसे पहुंच गए वो भंग के नशे में क्या कुछ हुआ मुझे कुछ यादी नहीं इतना ज्यादा मत पिया करो बाबु मैं तो पीता ही नहीं हूँ वो तो नाज गाने में इतना खोगे था मैं के के धोके में पी गया पहले धोका होता है फिर आदत पढ़ जाती है खोश में रहना से को बाबु वरना किसी दिन सश्मुझ टूप जाओगे ठीक ही कहते हैं आप सर भी इतना भारी है मेरा बस आपनों का बहुत बहुत धनिवाद आपने चलता हूँ ठेरो बाबु जी ये जड़ी बूटी पीलो आराम आ जाएगा एक ही गुंट में पीलेना बहुत कड़वा है रहते कहा हूँ बाबु जड़ने पार राजगण में क्या राजगण में चले जाओ यहां से जी मैंने कहा चले जाओ यहां से और भूलकर बे इस तरफ कदम नहीं रख था पापुची तो बहुत अच्छे हैं भाईया इन्होंने मंगलों की मां की जान बचाई है तो भूल हुआरे हुआ हें अन्हों हमारे लग। गत्तर कर डाला मैं उन लोगों मैंसे नहीं हूं मैं तो कुछी दिन इना सरकारी फोरोछ ओसर मिया हूं कुझते हैं सब सरकारी आफिसर सब ठाकुर के कुझते हैं चले जाए यहां से कोई नहीं मैं कोई नहीं हूं मुख्या जी आपने साथ की तलश को हिया चलाया मालूम ना था कि आप दर्शिंदे देंगे संभार अपने साथ को और वापस ले जांए जाओ आज के बाद तुम बाबुची क्या सोचेंगे हमारे बारे में भया तोचे उसकी क्यों फिकर है चलाना चल करेंगा। अरे बचो देख की नहीं चलती तुम तुमने मुझे बचा लिया बाबुजी वरना मैं चुड़ेल बन जाती चुड़ेल हां इत्ती उपर से गिरती तो मरती नहीं क्या जवान लड़की बिना सुहागन बने मरे तो उसे चुड़ेल बनना पड़ता हां पूर यह थो बड़ी आजीब बात है हूं तुम्हें तब कुछ भी नहीं मालएं बाबजी हां हमें कौन समझा यह राज की बात है जाएं मैं समझाऊंगी अच्या इक बात बताओ तुम्हें डर नहीं लगता दर किस बात का अरे तुमारे भाईया ने मुझ से मिलने से मना कि क्या था ना फिर भी तुम चलिए आई बस आ गई चलो अच्छा किया बाबुजी वो कोयल की आवाज सुनी वो सुनेहरी कोयल है कोयल और सुनेहरी यह कैसो सकता सच कहते हूं बाबुजी वो उस पेड़ पर रहती है खुद देख लो क्या थो जूर्थ नहीं बबबुजी जाना हुу देख लो चलो देखते हैं कहां है यह तुम्षारी सुनेहरी कोयल कहां है तुम्हारी सुनेहरी कोयल और यह तु काली है क्या हरे हो यह क्या किया तुमने क्या किया चुर्म का सबूत था इसमें फोल को तुने इसका सतिलाश कर दिया तो बिगर देकोES को बाभु जी अब ही लपेट देती हूं लो लपेट थोड़ी वैसे से तुमक्या दिखरा जारी थी ये धंगनी दंगनी लोहार के पास होती है ना इतनी बड़ी वाली है ऐसी छोटी ननी मुन्दी धंगनी तो मैने कभी देखी ही नहीं पुरी तुम समा जाओगी ये तो टुम्हों आपके चेळडल के तो सीत लिए मिद्सक्तले सतने तो में जातरी फिर यहीं पर्षानलिक्स हाइगी दिखाता हूँ थौन की यार में फ्रमी तुम्हेंदी मुराइब दौकनी गुमारी है अब सिधी करें रहो ना चंदा भाहिया बुलाते हैं भागा रुको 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 यह तो बतारी जो फिर कब मिलोगी पता नहीं जी चाहता है हम रोज मेरा करें अच्छा अब मैं जाती हूं कल मिलूंगी यहीं किस वक्त जब यह कोईल कुकेगी न तब अच्छा और कोई नहीं कुकी तो कैसे नहीं कुकेगी बाबुजी इस पेड़ पर उसका बसे रहा है तड़के ही खाने की तलाश में निकल जाती है और दुपहर को लॉटकर अपने जोड़े को पकारने लगती है सरकार पेड़ कारते हो तुस रेंजर के बच्चे ने फोटो ले ली है वो सबूत लेके जरूर पोलिस तक पहुंच जाएगा अगर आपका हुक्म हो तो मैं कल रात उसे खतब कर दूँ पागल हो गयो क्या वो हमारा दोस्त है दोस्त की जान नहीं लेते आपको हमारे साथ धाने चलना होगा क्यों आपके खिलाफ रिपोर्ट है बाबुजी मैं आ गई बाबुजी बाबुजी ये लो मैं भागी भागी चली आई और तुम पहुंचे भी नहीं अब तक कोयल की आवाज भी सुना नहीं दिखिया तुम्हें जायद अवाज उस पर पहुंची नहीं होगी अरी कूप न आज कुछ खाया नहीं है क्या और जोड़ से निगोड़ी और जोड़ से क्या मैं पूछ सकता हूं मुझे यहां क्यों बुला गया है आप सरकार को तो जानते हैं ना तो ठाकुर साब आपकी सरकार हैं मेरा तो ख्याल था कि आप ब्रेटिस सरकार के आदमी है क्या मतलब देखिए रेंजर साब इस्पेक्टर चाहे किसी भी सरकार का आदमी हो कानून की रक्षा करना तो इसका फर्ज है थाकुर साब ने रिपोर्ट लिखवाई है क्या आपने इनके आदम्यों को इनहीं के जम है अब आपको मेरी सची रिपोर्ट भी लिखनी होगी मत भूलिए कि मैं भी आपकी तरह सरकारी अफसर हो इंस्पेक्टर अपनी अफसरी जंगल में जाकर दिखाए मिस्टर विनय मत भूलिए यह पूली स्टेशन है यहां मुझे पर धांश जमारी कोशिश मत कीजिए दे आप जाए इन से मैंने पढ़ता हूँ शुक्रिया कोईल भी चुप हो गई अब मैं भी तुम से बात नहीं करूंगी जाओ फिर अकेले बैठकर पेड़ों से बाते करना हां साहब यहां आपकी दाल नहीं करेगी क्या मतलब कॉन तुम जी फूमन आपके बिर्जू का लंग जोटिया यार सरा इतरा है यहां के सब आफिसर ठाकर साथ की जे में है जे में सिर्फ एस्पी साथ के आगे ठाकर की नहीं चलती वो कुछ दिनों में या तश्रीफ लाने वाले हैं आप उनसे मिलिए वह आपकी बास जरूर सुनेंगे तो क्यों गए सरकार लगता है जाडियों के पीछे कोई शिकार छेपा हुआ है कौन छेपा जाड़ी में बाहर निकलो अपर ना गोरी मार दूंगा चोरों की तरह छेपी क्यों थी लड़की कौन हो तुम जवाब दो कौन हो तुम चंद्र मुख्य वाक्या ही चांद सा मुखडा है यह चांद आज तक हमारी नजरों से बचा कैसे रहा भीम सेंग अपने इलाखे का चांद नहीं है सरकार छरने पार वाला है वहां के मुख्या की बहन है यह तुम जाओ अब हम अकेले ही शिकार करेंगे जी सरकार है है कि दुख आजए दो वहां को अज़र का से जी जी से नहीं है यह चांद इसकारय तुम आर्शाय करेंगे आर्शाव अज़रा आर्शाव वो जो भीड़ा। शेड़ी गहा दो वो भीड़ा। झाप एक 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 वीड़ी बड़ी लस्त होके आरे चुपने चंचल जवानी अगर तुससे संभाली नहीं जाती तो मैं हूँ ना तेरी चाहत दिरादरी वाला उस शहरी कमीने में क्या रखा है है तो मैं मुझे थपड मारा अपने होने वाले मार्ट को थपड मारा अज में तेरी सारी है कर दो अजरी पाबू के साथ एश करती है बचलन पर निकलाए तेरी आप चलन हुआ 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 पसी परलन रिभ पर हुआ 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 पाए। तुम कहां थे बाबु जी तुम जानते नहीं मैंने तुम्हारी कितनी राव देखी कहां थे तुम रो मत चल्दा प्रकभी ऐसा नहीं होगा दुन्या इधर क्योंधर हो जाए मैं कभी तेर से नहीं होगा मुझे बहुत डर लगता है बाबुजी कोई मुझे तुमसे चीन न ले मा उसे जिन्दा नहीं चोड़ूँगा चंदा मुझे कसम है तुमारी बाबुजी बाबुजी क्या हुआ इस तरह नहीं देखो मेरी तरफ क्यों मेरी सुपुचीन लेते हो सारी जिन्दगी तुम्हे देखता रहूं तो भी जीनी बारेगा पापुजी हुआ बंद करो ये सब जाओ तुम लोग अरे अब अब सरक्यार ये मुर्जा चुम बंद करवा दिया उस मुख्या की बेहन को जब से देखा है भीम सिंग ये मुझरे वाली अदाएं फीकी सी लगने लगी है चंद्र मुख्य को लाओ हमारे पहलू में मासूम अदाओं का खजाना है उसके पास उस खजाने पे नया रेंजर नाग जैसा कुंडली मारे बैठाए तरकार कुचल डालो उस नाग को ये कारिगरी है तुमारी और तब बालो हाँ मुझे फॉला चाहिए फॉला तलवार और भाले बनवारे हो मुख्या जी आँ धुमाओ कभी न कभी तो राजकरवालों से हिसाब चुपता करना ही है हाँ बहुत बढ़ने लगा है हिसाब पहले हमारी समीने चीनी पड़े मुख्या का कतल किया और अब अब तो इस सथ लोगने वाली है क्या बगता है तू तुम्हारी चंद रूमधी को आज गड़के उस बाबु ने पास लिया है तू ने अगर मेरी भॉली बारी बेहन पर इल्साम धराना मैं तरी सुबान के लोगा गार्धन काट देना मगर पहले चान बीन तो कर लो रोज तो बहर को चलने किनारे मिलते हैं तोनों चल्दी कर चंदा चल्दी कहां जा रही है जरने किनारे भाईया क्यों वो कोईल बोलने लगी है बड़ी प्यारी लगती है मैं जाओ भाईया चल अंदर चल चिप-चाप खर में बैठ बहुत ठील दे चुका हूं मैं तुझे थोड़ी तिर में तो लोट आउंगे भाईया पाल मैं जाओऊे लगए चले फिर में वाईया लॉची काहाँपर चलंसा भाईया जन्दर चल्दी कर लो फुका है राउया है तुक है झाल झालं समया है कांसा चल्दी कांसा पॉटोड़ी है जाँनर! मैं बाहर थोड़ी जा रही थी मुझा है के तु है शायद यो तेरी राह में आँखों को बिचा रखा है दुन दुनिया की सही मुझे मगए उफर न किया यू तेरे प्यार पसीरे में छुपा रखा है खेच लाया है तेरा प्यार चले आए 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 है कर लाया है खेच लाया है कर दो काम जाए है कर लाया है तुन व्यार उन्ड़ा फ्यार घचा बाया है तुन प्यार चले आए है आए है जिन्दगी अब तेरी चाहत के सिवा कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं तेरी सौजा या मुखापत के सिवा कुछ भी नहीं आज तर्मी यही वार चली आए है खेच लाया है तिरा प्यार चली आए है तड़े दुनिया की देवार चली आए है तुम्र जितनी भी है बापी तेरी चाहत में कटे तेरे चेहरे से नजर प्यार की एक पल ना हटे हम तेरी दुनिया में ए यार चली आए है खेच लाया है तेरा प्यार चली आए है तड़े दुनिया की देवार चली आए है तेरा चली आए है तेरा चली आए है रोक ली हमको जो ऐसा कोई तू पान नहीं रोक ली हमको जो ऐसा कोई तू पान नहीं प्यार के दुनिया में ताना कोई आपान नहीं हम न माने के कभी हर चली आए है थे चलाया है तेरा प्या चली आए है तोड़े दुनिया की देवार चली आए है थे चलाया है तेरा प्या थे चलाया है तेरा प्या यहां क्या कर रहे है वो रेंजर किसी का इंतजार है क्या यह बताईए आप दुश्मन के अलागे में क्या कर रहे हैं किसी की तलाश है क्या शिकार की तलाश में आया था लेकिन शायद अब नहीं मिलेगा भारी तूफान उठने वाला है मैं तो कहता हूँ कि तुम भी लोट जाओ ना तो मुझे तूफान का डर है और ना ही तूफान उठाने वालों का फिर ना कहना के खबरदार नहीं किया रेंजर साब करेंजर साइब झाल, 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 झाल. तुम आ गए बाबुजी मैं जानती थी तुम जरूर आओगे बाबुजी तुम यहां कैसे तुम नहीं आई और मैं तुम्हें देखे बेना रहनी सका भाईया को तो पता नहीं चला बाबुजी तु तु एक्तम भीग गए हो बाबुजी आओ आके पास बैठो आओ यहां बैठो यह लो फिर कभी ऐसा मत करना चांदा मैं मजबूर थी बाबुजी तुम नहीं आई तो ना जाने कैसी कैसी बाते मन में आने लगी कई मेरी चंदा को कुछ हो ना गया हो कि पजलिया कड़कने लगे पर बारिश ने चारों तरफ से घेर लिया है है और फिर मेरे अंदर एक को फान सा उखने लगा कि ए मेरी चंदा ठीक तुम्हिंत пиш है ना तुम्हें देखे बिना मुझे चैन कैसे मिलता चंदा और यह क्या तुम रो रही है तुमने मेरे ले इतने दुख उठाए बाबुजी और मैं मुह चली यहां चैन से पढ़ी नहीं बगवान करे हमेशा ऐसा ही हो जितने तुफान, जितनी बिजलिया हो वो मेरे हिस्से में आ जाए और सारे सुख, सारी खुशियां तुम्हारी जोली में भड़ जाए तुम हमेशा चैन की नीन सोती रहो चंदा नहीं बबुजी, तुम्हें छुकर कहती हूँ अब तुमसे मिले बिना मैं कभी नहीं सोंगी मुझे अपने दुख सुक का साथ ही बना लो बबुजी मैं तुम मर कर भी तुमारे पास रहना चाहती हूँ सच बबुजी, मर चाहूंगी, लेकिन तुम्हारे साथ ही रहोंगी हसंगी तो साथ हसंगी, रोंगी तो साथ रोंगी जंगा, कमीन ये पत्माश, आधी रात तो हमारी इज़त पर हाट डालने आया है मैं तुझे निवाटा मुख्या मेरी जान ले मुख्या मगर मेरी मुहबपत तो ऐसा नीच जूटा इलजाम मत लगाओ तो तो मेरी ये बाबुजी घर जाए जंडार, नहीं बाबुजी तो नहीं आधीं शैरी भेडियों को विचाट्स मैंने कहा थाना अईनदा ही हां अई तो तेरी लाश वाद हाई गरीम होसे महभबद का ढ़ंग रचाता है दो आई मुठ्ट्ट्ट्ट्ट्ट्.. मेरी महभबद केचर मत उछाना तुम भया देमाजाखो हुलो हुए ज्यन टमस कर दटений हुल ठूल ल्याओस यता हूल क्ता हुए हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है जए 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 पगली बहिया बहिया चलो उट आप मेरे साथ जा पूछ आपने बाबु से तुस्से ब्या करेगा जा पूछ बाबु जी मुझसे ब्या करोगे अगर तुम्हारे भाईया इजाज़त दें तो चंदा बाबु जी के घाव पर बूटी कुटकर लगा देना मैं जरा काउं होकर आता हूं अच्छा बाबु जी जंदा जाएं तो स्रेंजर ने जमीन वापस दिल्वाने का वादा किया है मुख्या से हाँ सरकार बारी बिरादरी के सामने ये खबर मुझ तक पहुंचाने के लिए तू क्यों चला आया अपने मुख्या से गद्दारी क्यों कर रहा है चंदर मुख्या का पाने के लिए मैं दो चार कतल भी कर सकता हूं सरकार ये चंद्रमुकी पर लट्टू है सरका और उसने बताया कि मुखिया चंद्रमुकी का ब्या उस रेंजर से कर रहा है या उस रेंजर से हाँ हुजूर इसलिए आपकी शरण में आया हुजूर आप तु बहुत ताकत वारे माहिबाब ठीक ठीक उधर की खबर इधर पहुंचा जाएगी और यह नाम जल्दी दिला देना माई बाप वारना अगली एकादशी को चंद्रमुकी का ब्या उस शेहरी बाबू से कर दिया जाएगा अरे एकादशी तक बाबू राजगड में जिन्दा रहेगा तब ना जा चंदाब घर जा कब तक मेरे साथ सा चलती रहेगी अच्छा भीया लेकिन तुम जल्दी लोटा ना शेहर जा रहा हूं दो चार रोज तो लगेंगे और फिर दहेश के लिए सामान जो इखटा करना है तुझे कोई खास्ची चाहिए तो बोल नहीं मुझे कुछ नहीं करना है तुम जल्दी लौटा कना तुम्हार बिना मैं बिल्कुल अकेली पढ़ जाओंगी अब तु अकेली कहा आए बाभू है न? तरी दिक्वाल करने को अक्यले है तो मैं पढ़ जाओंगा जब मैं तरह ब्या करके तुझे विदा कर दूगा नहीं भाया मुझे नहीं ब्या करना मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाओंगी पक्ले करेंगी इतनी बड़ी हो गई बच्पना भी तक नहीं गया जा घर जा मैं चलता हूँ कि अजीब जगह है एक तम सन नाटा कि इतनी शांति है यहां है ना मैं तो कई बार यहां आकर गंटों बैठे रहती हूं अकेली उस वक्त में अकेली नहीं होती अकेली नहीं होती आयं तो फिर कौन उता तुमारे साट ये ये सब देख रहे हो ये सब हमारी पुर्खों की समाधिया है और वो मेरे की मा और माव बाबा की चल्द मैं यहां आती हूं तो ऐसा लगता है कि ये मुझसे बाते कर रहे हैं आओबाबु जी उनका आश्रवाद ळे आना जो मर चुके है वो व आशिरवाद कैसे देंगे देंगे बाबु जी इस दुन्या में कोई नहीं मरता जिन से सच्चा प्यार हो वो हमेशा साथ रहते हैं है चलो आओ आओव। कि अच्छी गुछ गुछ अच्छी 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 में अच्छी कईो कोई है अरे तुम तो बिल्कुल भीग गई हो एक आपको तुम्हें पहने नहीं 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 में ठीक हो अरे कहीं ठंड लग जाएगी तो बिमार पर जाओगी होगा ज़्यां पहने लोगे कि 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो क्या इसा जो को अंगे भी आज़र अजब मस्तानी है बर्खार दील आजब मस्तानी है खुन नहीं जाना राद बड़ी तुफानी है तरखा रुत्वी आज अजब मस्तानी है खुन नहीं जाना राद बड़ी तुफानी है तरखा रुत्वी आज अजब मस्तानी है दोनों तरफ वही दिल की लगी है तो भी करे क्या मैं भी करू क्या मैं भी करू क्या अंदर आग लगी है बाहर पानी है खुन नहीं जाना राद बड़ी तुफानी है तरखा रुत्वी आज अजब मस्तानी है जाँ जाँ अंदर वही है जाँ जाँ अजब मस्तानी है लगी है अंदर एकर जाँ बाहर जो तुफाँ वही अब सीने के अंदर लगता है बाहर जो तुफाँ वही अब सीने के अंदर लगता है तनसी निपट रही लाजे किछनरी क्या काँ कैसा जग लगता है जग लगता है जनम जनम की प्यास तो आज बुझानी है खुन नहीं जाना राद बड़ी तुफानी है पर खारुत भी आज अजब मस्तानी है खुन नहीं जाना राद बड़ी तुफानी है अजब आजब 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 कि तरह अंदर कांख उस रहा है तरह तरह नहीं है चुक्पर साले हजाम तिक तुम्हें मेरी इजाज़त के बगर तुम अंदर कैसे आए आपकी इजाज़त की अब जरूरत नहीं है मुझे रेंजर बाबू उपर वालों ने भेजा है मुझे हाँ क्या मतलब देखता हूं इस बार आफ हविली पर हाजरी दें कैसे नहीं आते आपके बड़े आफसर साब आये हैं उन्हेंने आपको फॉरन बुलाया है एक्सलिन शैंपेइन कुवा साब एक्सलिन शैंपेइन यह तो लाजवा भाइब इस इस वेरी रेर ब्राइन इंडीड येस आपदार ती एफो साब की सवारी जब लौटे ऐसी च्छे बोत लें इनके साथ भिजवा देना जी सरकार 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 फ्रेंजर बाबो फ्रेंजर साहब बहुत खुब आखिर हमें सलाम करने आना ही पड़ा तुम्हें माफ कीजिगा आपको नहीं टीयफो साब को सलाम किया है मैंने बड़े ओपसर यह है विन्हें यह क्या माजरा है हमने सुना है कि तुमने ठाकुर साब के खिलाफ रिपोर्ट किया है अपनी ड्यूटी की यह से सरकारी जंगलों से पेड़ कटवाए गए हैं आम बप वाट्स दूफ सबूट क्या है तुमारे पास यह अदालत को टैकर लेन विश्वत देकर ऐसा करने को कहता है मैंने तो ऐसा नहीं कहा सर आप ही बहतर जानते हैं तुमको वह रिपोर्ट वापस लेना ही होगा यह हमारा ओर्डर है ठीक है सर आप अपने ओर्डर लिख कर देदीजी मुझे ताकि सबूत रहे कि गलत का मैंने नहीं किया है आपने कर कि तुमको लिखा हुआ ओर्डर चाहिए है ठीक है हम तुमारे ट्रांसफर को ओर्डर अभी लिख देता है तुम आज राजगार छोड़ दो और कल बंदे पोर पहुंच सही नाया डूटी जोइन कर लो अंडरस्टान्ड और कुछ सर यू में गो पुस्ता ना ना मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी भाईया भी शहर गये है और अब तुम भी जाने लगे नहीं सिर्फ दो या तीन दिन की दुबात है मेरी चंद्रमुखी जी नहीं एक दिन के लिए भी नहीं चाने क्यों मुझे डर लग रहा है पाभुजी तुम चले गए तुम्हें एक्दम अकेली हो जाओंगी और अगर मेरी बदली हो गई तो भी तुम अकेली हो जाओगी मेरा अपसर राजगर से मुझे कहीं और बेच रहा है मुझे शेहर जाना है बड़े साफ बात करनी और वाडर रुक्वाना है बस गया और आया और अगर वो नामाने तो नामाने तो तो नोकी छोड़ दूगा और हमेशा हमेशा के लिए अपनी जंदा के पास आ जाऊंगा अच्छा तो चलो मेरे साथ कहां कुल देवता के पास उनका आशिर्वाद लेकर जाना मैं मैं उनसे प्राथना करूंगी तो तुम्हारे बड़े साब जरूर मानेंगी तुम्हारी बात जड़ो मैं पूझा की ठाली लेकर आती हूं कि रोट चलाओगी यहीं है बाबुजी आउना कि तुम्हारे लेकर लेकर जरी है। जुआला बुछ गी तो क्या हुआ कि बहुत बड़ा अप्शग उन होता है जिसकी जुआला भुछ जाती है वो मर जाता है ऐसे मनुस बाते नहीं करते चांदा नहीं यह सच है बाबुजी मैं मरना नहीं चाहती सुने मिलने से पेले मोट से नहीं डरती थी लेकिन आप मैं ज जाती हूँ जाती हूँ इतनी बड़ी सजा मत दो खुल देवता अभी तुम्हें सुहागन भी नहीं बनी लो अब तुम सुहागन बने अगवान सक्षी है बबबू जी जल्दी लोटना मैं तुम्हारा इंतजार करूगी बबबबबु जी बबबु जी कि अब व्यूंद कि या खबर लाए हो धूमा सरकार मुख्या दो दिन के लिए गाहों से बाहर गया हुआ है और अज वह बाववी चला गया है पीम सिंग तब तो मैदान साफ है हाँ सरकार कि और मुख्य को जिसके दून बना दे जुदुमा जल्दी बनाद system को उठाकर हमारे अलाके में लाना होगा है मागा में उसके लिए अपकी मदद चाहिए सरकार और अगया हम सब कुछ करेंगे तुझा दूला बनाने के लिए बस तू भीम सिंग को चंद्र मुखी तक पहुंचा दे ए चनर्या एक बार फिर उड़ जाना उन तक खींच लाओने शहर से उनके बिनाब दिल नहीं लगता है रिए हाँ है ही ततता बाभू तो चला गया आस तुझे कौन बचाएगा मेरी बात मान ले मैरे साथ जहने के पाथ चल आँए मैं तुझे अपनी दुलन मैंनाओ गया मैं मैं मिजिछ चोड़ दे जित करेगी तरह नहीं छोड़ेंगा पहले सुहाघ रात बनाओगा एई! एपका! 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 एप! एपका! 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 मेरी दूलनिया बहुत भाग रही थी अब कैसे भागेगी अब तो तुझा धूमा की दूलन बनना है चाल यह धूमा की दूलनिया यह सब मेरे दोस्त जादी करवाने आये मेरे कर ले जार हमने दूलनियको अरे हाँ भई हाँ दुला तो यहीं रह गया हाँ दुरे राजा तुम्हें भी पहुंचा देते हैं ठिकाने तक इसकिलाच को उताके नदे में पेंग दो हुआ है हुआ है कर दो कर दो हुआ है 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 हम एक बार जिसकी तमन्ना कर ले उसे हासल करके ही रहते हैं ग्रूद्ग करके हैं ग्युक्त ऑ्युक्त अखज्ग ये रसना बे काल ईंहिंए आफ में। काल को चिरो एाफ एाहाफप ने काल क्ड़ एाहाफ काल में। खएाफ एाहा उपिल्गिल de में। ख़र में। ताल कि दरिए एाहा झाये जिए एाहाफ जश जश एाहाफ West Cows आपर प्रूप प्रवाद कर चुके हो अब एक और जिंदकी बर्बाद नहीं करने दूगी हुँ हटती है कि नहीं नहीं हुँ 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 हु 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 चंदा ओ चंदा देख कितना सारा दहिर के सामान लाया हूं मैं तेरे लिए चंदा हुँ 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 जन्न क्या बात है अभी अभी मैं शहर से लौटा तो घर पर नहीं है चुले पर खाना भी जला पड़ा है इन दिनों वह तुमसे नहीं मिली नहीं मुख्या मैं तो खुद दो दिनों के लिए भार गया था तो फिर वह गई कहां जरूर उस पर कोई आपती टूट पड़ी है चलो झैना जा झैना जना जना, जना नहीं मोक्या, मोक्या को आवा और मोक्या को किया? लगाजी अ़िए तुख। लगाजी कुन गद़वे जन्ना को गजरे जाना नही लगाए, लगाए लगाए सो दिलाख जन्ना ये अई जन्ना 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 आजा आजा। चन्दा आजा। कर आजा। चन्दा झार मुख्या सुनी मुख्या तुम्हें ने सुनी नहीं बाबू हमने नहीं सुनी लेकिन ये चंदा मुख्या ये चंदा रही हूं तुम आओ मेरे साथ आओ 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 सुना आपने कहां बाबू आपको उसकी आवास सुना ही नहीं देती नहीं बाबू ये सिर्फ तुम्हार वहम है बाबू कोई आवास में महां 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 अरे साहब साहब मैं आपको कहां कहां ढूंड रहा था कल्लू तांगे वाले ने मुझे बताया कि आप कहली वापिस लॉटाए आप वाटर पे क्यों नहीं आए साहब चंदा की तलाश में वाटर कर आओ तुम ने उसे कहीं देखा है जंदा क्यों अपने घर में नहीं है वो नहीं उसे ढूंड ढूंड के परिशान हो गया हूं ना जाने कहां गायब हो गई है कहीं कहीं क्या साहब मैंने दो दिन हुए देखा था वो भीम सिंग जरने के इस पार एक लड़की को कंबल में लिपटे वे लाय था और हवेली की तरफ ले गया हवेली हाँ साहब अरे साहब आप मच जाई है हमाँ हमेले में में ज़ने हो आंगा रहत scholar अरे मुख्या जी हां हां तो तो आप चंद्र मुख्य कहा है काहन। चंद्र मुख्य मुख्या की बेहन चंद्र मुख्य भॉठा कुण तक रही विव यह कोई चंद्रमुखी नहीं है तुम्हारी जुरत कैसे हुई यहां आने की सीधी तरफ पता दे चंद्रमुखी का है ठागुर लुर्णों में तेरा खून की जाओंगा तुर्दार पूर कमीने चंद्रमुखी कहा है मार डालो इस स्रेजर का बच्चे को और लाश उठाकर नदी में फेग दो हुआ हुआ हाँ हुँ! मैं तो जदे दिन दना इचावरा दाकुर हुँ! परनो परना इसाप दुकाना है मुझे! जख झावरा इसाप ऑट आव ऐा? पावरा इसाब रित रखस् हावरा? आहां पर हुआ दो कि दो को ड़्यु आख ड़ाए दो कि दो अदिश्टा नित्राइब अडियो जान पर चाव सब्सक्राइब डॉक्टर ताव अरे डॉक्तर साव बाबो जे की जान बचा लेचे जल्दे अरे क्या वह हैं जखमी है इनकी जान पर बहुत है जल्दी करो जल्दी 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 नो परेसे थेटे में लेचरो अब फिक्र की कोई बात ने जी तुम्हारे बाबुजी अरे बही कहा खोगे तुम अरे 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 कैसी तबियत है अब चंदा ये दवा पी लीजे तुम कहां चले गई थी चंदा मैं तुम्हें ढूंटे ढूंटे पागल होगा जा रहा था देखे आपकी तब्यद ठीक नहीं है ये दवा पी लीजे और यहां लेट चाहिए कैसी बाते करें तुम और ये ये लिवास तुम्हेती बदल कैसे गई चंदा मैं चंदा नहीं हूँ तेखो मजाग मत करो मेरे पास आओ अब भी बाबुजी के पास आओ चंदा मैं चंदा क्या हो गया तुम्हें डॉक्ट्र अपने विस्तर पर वापस चलिए चोड़ो मु आप चुप चाप लेटे रहिए आपका दिवाग इस बहुत प्रिशार है यह रहा इस लेक्ष्ण से आपको बहुत आराम मिलेगा है कि वज़े से कई बार बरीज उल्टी सीदी बाते किया करते हैं ऐसे बरीजों का खास ख्या लखना पड़ता है यह डॉक्टर अाजय यह आजय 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 कि कि और यह कि आजाए कि मा आजा तुम कहा हो चंदा मैं तुम्हारी आवाज सुनता हूँ तुम्हें मैसूस करता हूँ तुम्हें सामने क्यों नहीं आती क्या तुम्हें अब मुझसे प्यार नहीं चन्दा बन बन भटकी पागल मनवा तेरे प्यार को तरसे ठक्यां फूड के रोएं जैसे बादर तूटके बर से एक पल चैन परेना हम को पल-पल तुझे कुपारी जनम जनम के लोसी अख्यां तुरे बात नहारे कितने सावर बीत गए बीते कए बहारे आजारे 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 कि पिल्कुल नहीं शुक्त क्या बात है शिस्टर यह देखिए डॉक्तर कल हम बिकार है उस बिचारे को पागल समझ बैठे किसी को भी गलत फहमी हो सकती है बिल्कुल तुभारी सूरत तो इससे पहले तो कभी नहीं मिलेगा नहीं लेकिन जरूर उसकी जिंदगी में मेरी ही शकल की कोई लड़की होगी पर वो गया कहां क्या बताओं सुप्रिंटेंडेंडेंडन साहब अपनी चंदा को टूंता पिड़ता हूं ना जाने ठाक उन्हें उसी कहा गयाब कर दिया जब से चंद्रमुखी लापता है सहाब दीवानों की तरह इधर उधर भटकते रहते हैं सहाब फिकर मत कीजिए हम पूरी इंक्वारी करेंगे आप बिल्कुल परेशान नहों मिस्टर विने परेशान कैसे नहों सुपरेंटेंडेंडेंडन साहब यहां के तमाम अफसरों को थाकुर्बलबीर सिंह खरीद रखा है मैंने तो कोई बात सुनता ही नहीं है सर सर मैंने सुना आप इंसाफ का साथ देते हैं अब तो सिर्फ आपकी कासरा है सर मैं खुद इस मामले में तह्कीकात करूँगा ठीक विर्जु अपने साहब को क्वार्टर में ले जाओ और इनकी देखभाल करो इन्हें आरामकी सख जरूरत है साहब जाब जी थैंक्यों अरिमाच अश्पी साहब सिस्टर ये साह सुनो देखो वो कल रात को जो पेशेर यहां से गाइब हो गया था वो राजगार फॉरस्ट आफिस पर है तो ऐसा करो वहां चली जाओ और उसकी कर्डिशन के बारे भी रिपोर्ट देती रहो ओके राइट साह कि जाओ कमाल है थाने से निकले थे सुबा और आप शाम को वापस आ रहे हो गुरू क्या चक्क्र है अधुमन तू करे मुझे तंग मत कर मुझे चक्कर आ रहा है तो जरूर कोई चक्कर है चक्कर यह है कि बाबुजी पागल होगय है मुख्या के घर में चंदा का इंतिजार करते हैं कहते हैं वो उनसे मिलने आती है उनसे बाते करती है और तुही बता अरे जो मर गई हो वो करा सकती है क्या मेरा मतलब है उसका भूत आता होगा अब भूत कुछ नहीं होता है मैं सच कहता हूं विर्जु भाया मेरी मां कहती थी पीपल के पेड़ पर भूत होता है कि तुक अभीप बीपल के पेड़ पर चलता हाँ कहीं वर चड़ा हूं तो तेरी मां सही कहती थी तुषको देखा होगा अब एए नहीं होता है अधो कर दो मेरे को सूर 측 सब खुम्मन की शरारत है मैं तो भूत से बहुत दरता हूं मैं चंदा नहीं आशा मैं हॉस्पिटल से आई हूं तुम्हारे साहब वहापना पर्स बोलाए थे वही नाक नशा वही चेरा वही आखी अब समझा बाबुजी ने आपको देखा होगा और वो आपको चंदा समझ बैठे होंगे हाँ अच्छा ये तो बताओ ये चंदा कौन है क्या हुआ उसे ये एक लंबी कहानी है आप बैठिए मैं आपको सुनाता हूं आईए कि ये है उस विचारी की दुख भरी कहानी हम सबको तो विश्वास है कि चंदा अब इस दुनिया में नहीं है लेकिन बाबुजी नहीं मानते उसकी तलाश में इधर उधर भटकते रहते हैं इस वक्त तुम्हारे बाबुजी कहां होंगे कि आगे बाबुजी को कहां कहां ढूल रहे थे आपको कर दो तुम्हां कर दो दो हो ओ artwork तुम मेरी चंदा नहीं हो मैं आश्या हूं हॉस्पितल में आप मुझसे मिल चके हैं नाजाने क्यों हर सूरत में मुझे अपनी चंदा नजर आती है लेके नहीं तुम चंदा नहीं हो मेरी चंदा यह है मेरा दिल मेरी आत्मा जानती यह से नाचाने कहां चली गए यह मुझसे रूट कर किसी के चले जाने से जिन्दगी खत्म तो नहीं हो जाती वेने बाबो चंदा थी मेरी जिन्दगी उसके बिना हर सास एक बोज है मुझ पर तुम नहीं चानती किस तरह तडब तडब कर जिन्हें की सजा कात रहा हूं मैं सब सुन चुकी हूं दुख पांटना चाहती हूं नजाने क्यों चंदा का दुख अब मुझे अपना सा लगने लगा है अरे यह क्या आप आप रोने लगी मैं मेरी चंदा के लिए आप आखने में आखने सुनल फो ख़ंधा अंधा और जबला रहे हैं काहना मेरी चंदा मुझे बला रहे है काऊ निवेशा है यह का हभी आप ना कि क्या रिख नहीं जाय है हुर आप है आढारीик fence आढारीcks आढारी आढारी आढारी.. आढारी के अढारी के दोर Grund आढारी के खे जने मैं आढारी के जने Ryống आढारी के लार civilization finerतो पुदा여 करे पर तर Y coach जंदा तुम इस वक्त चंदा का है मैंने अभी उसे देखा आप मुझकी आवाज ही सुनी नहीं तो यह चंदा कौन है चंद्रमुखी मेरी चंद्रमुखी हम दोनों का ब्या होने वाला से लेकिन धाकूर के आद्मियों अधाकूर के आदमी कब की बात ही है पिछले हफ्ते की मैं दो दिन के लिए शहर गया वो तब से गायब है लेकिन मैं जानता हूँ वो यही है इसी हवेली में जरद धेरो कि इसे पहचानते हो आपको यह कड़ा तो मेरी चंदा का है का है वो वो बोलीना का है वो वो अपिस दुनिया में नहीं है बिने कि यहां यहां थे विने मैंने उसे अपनी आखों से देखा था और यह भी देखा था कि ठाकुर की हवस का शिकार होने से बचने के लिए उसने अपनी जान दे दी चंदा अब इस दुनिया में नहीं है विने ठाकुर ने उसे मार डाला मेरी चंदा को कहां जा रहे हूं मैं उस ठाकुर को जिन्दा नहीं छोड़ूगा मैं अपनी चंदा की मौत का इंतकाम लूगा हट जाही मेरे आसर से पागल मत बनूविन है खुद अपनी जान कवा बैठो के ठाकुर के पास बहुत ताकत है उसके पास हत्यार भी है और हत्यारे भी तो मगे लिए उसका कुछ नहीं बेकार सकते तो फिर मैं क्या करूँ मैं किसके बाद जाओं आप साथ देंगी मेरा आप भी तो ठाकुर के जुल्मों का शिकार है बोली आप मेरे साथ चलेंगी कहा पुलिस को बयान देने पेकार होगा यहां की पुलिस ठाकुर के मुठ्धि में है मगर एस्पी साब ऐसे नहीं है आज अगर लॉट गए तो हमारी आखरी उमीद भी तूड़ जाएगी निशा जी मैं आपके सामने हाट जोड़ करके तो आप मेरे साथ चलिए प्लीज ठीक इतनी राद गए मालिक के दुश्मन के साथ कहा भग रही हो मलकीन पुलिस ठाने हट जाओ रास्ते से हटने नहीं हटाने आया हूँ और मालकिन आप से तो ठाकूर साब निपट लेंगे लेकिन इस से मुझे अपना पुराने हिसाब चुकाना है अगा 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 आग अगा अग ziet अगा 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 § कि अज़िए कि अज़िए कि पोलिस को सबूत चाहिए चंदा मैं सबूत कहां से ना हूं कहां से ना हूं चंदा लेकिन मैं तेरी मौत का बदला जरूर दूंगा सबूत मिले या ना मिले मैं आप मेरी मदद करेंगी मैं तो आपकी मदद करने ही आया हूं वेने बाबो चंदा अरे चंदा अहां चंदा वो देख चंदा अरे चंदा तू अरे चंदा आप चंदा काहे डग मदल तेरी चालरी सकी आज है अजब तेरा खालरी सकी नदे आ गई थी कगरी उठाए दिखा कोई पथ में खडा मुस्ताए ऐसी घब राए के पूछो मत हाए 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 मेरा बाला उलज गया बालों में बिंद्या गिरके जी मत गई गालों में रे मेरा बाला उलज गया बालों में बिंद्या गिरके जी मत गई गालों में गालों में मेरा बाला रे मेरा बाला हाए मेरा बाला उलच गया बालों में किसे दिलकर आई, है कोई हर जाई, बंदी है जल जूटी, क्या जाने, सखी तो क्या जाने, दुनिया दिल की पाली, मैं गोरी दिल वाली, रज भी मेरे गालों में, जहर भी है रंगीन, गुलाबी प्यालों में, पल में चये तो उत्रे नचालों में, ओ मेरा बाला, उलच गया बालों में, बंद्या गिर के छे मत गई गालों में, गालों में, मेरा बाला, ओ मेरा बाला, है मेरा बाला, उलच गया बालों में, कर दो कर दो नाधी के सापता रंड लाए फिर मेरे अंदराए मेरा लंगा खुमे सारे वस्ती जूमे जैसे के पिछले सालों में धूमना चाती थी नगरियाँ वालों में शोर भवी है फिर मत वालों में रे मेरा बाला उलज गया वालों में मिंद्या गिर के छीमत गही गालों में गालों में मेरा वाला उलच गया वालों में बिंडिया गिर के जिमत गई गालों में हो मेरा वाला है मेरा वाला उलच गया वालों में आप ने अपनी आखों से देख लिया सपी साब के चंदा के गाउं वाले भी धोगा खा गए उसके करीबी लोगों तक को शक नहीं हुआ कि वो चंदा नहीं आशा देवी है बस अब एक बार सिर्फ एक बार ठाकूर इन्हें चंद्रमुखी के लिबास में देख ले मुझे यकीन है उसके पैरों तले जमीन के सक जाएगी होश उड़ जाएंगे उसके और फिर घबराट में आकर अपने गुन्हाओं का सबूत वो खुद आपके हवाले कर देगा इसपी साथ अब सिर्फ आपकी मदद की ज़रूत है प्लीज सिर्फ इतनी दर्खास्त है आपसे प्लीज ओलेट मिस्टर विने मैं आपके साथ हूँ थांक्यू सर्थ थांक्यू परी माच्च जलो जी सर्कार कर दो कि कि मालेट कि को कर दो दोन화 को सबहाँ है वचवाई टेखा तुमने क्या वालिक वह लड़की लड़की का मालिक यहां तो कोई भी नहीं है क्या बख्वास कर रहे हो तुम्हें दिखाई नहीं दे रही वो लड़की नहीं मालिक लगता है आपको धोका हुआ है धोका मैं कि गार्ण वापिस अवेली कि दर बले चलो जी मानें दो कि बड़ी तुफानी रहा था सरकार मैंने सब फिर्कियां बंद कर दिया और कोई हुकम नहीं जरूरत होगी तो मैं बुला लूगा जाओ जी कोने पहचाना नहीं मुझे ठाकुर तुम्हें अंदर किसने आने दिया यहां आने के जुरत कैसे की तुम्हें कुछ पुराना हिसाब किताब बराबर करता है कैसा हिसाब किताब डरो मत आज मैं यहां तुमसे लड़ने नहीं आया ठाको चंद्रमुखी ने बुलाया मुझे चंद्रमुखी उसने आठ बजे मिलने का वादा किया है क्या पक्ते हो कि सच कहता ठाको वह मिली थी मुझे शायद सपने में या डरू थी उसकी जो कि आप रूक नहीं मानते हैं लेकिन मैं मानता हूं रूक उठाक हो यह बयानक तूफान हिशोर सुन रहा हूं कि उम्हें बहुत ताकत होती है क्या बक्वास कर रहे हो निवल जाओ यहां से प्रीतम सेंग दुरजान बेकार है चिलना आज तुम्हारी मजद के लिए कोई नहीं आएगा आज तो फैसला हम तुम मैं और चंद्रमुखी चंद्रमुखी तुम मुझे डिराने की कोशिच कर रहे हो प्रीतम सेंग के दरबान के अरे कोई है कहां मर गए सब के सब कोई नहीं आएगा ठाकोगा चाहारू आने वाली हो कि वह दूसरा कोई नहीं आ सकता है क्या हुआ है सुनानी आपने क्या है ऐसा रप्ता जैसे दो पाउं पाहिल पैले इसी तरफ आरे हो हुआ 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 है कुन थाकूर खूँ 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 इसका को इस आए देखो तुमारी तस्वीपर अपने आपके धबें अबराए यह यह जरूर्ट तुम्हारी हर्कत है यह ठाक और नहीं इसमें यकिनां किसी और कहते हैं कि तीस्टरे कहार का लिकली यह मेरे और तुम्हारे सिवा और है कोन चंद्रमुखी अर्थाकूर चंद्रमुखी मैं उसे मैसूश कर रहा हूं तो निवा आवास कैसी अवास मुझे तो कोई आवास सुनाई नहीं दे रही है अजीव रात है यह ठाकुर है इसा रखता है जैसे यहां कोई आत्मा भटक रही है जिसकी जिन्दगी का सपना दूरा रह गया है और वो यहां आने की कोशिश कर रही है कि दिखरें वो धलाते साए उसकी मुन्वी लंभी सटीओ की आवास हमोच कि आई कि आए प्रेंट ? इक जग जगा दूने ? कुई आरा आरी हुआ कुई आरा आरी विने, इंचिल को बन्गरोग कि के अविने, है? कि अ कर दोंगी के अव्यून कर दोंगी के अना हुआ कर दोंगी कर दोंगी कि अलाओ मैं कहता हूँ आगे मत बरो आज क्यों डरने लगे याद है वो तुफानी रात जब भीम सिंग मुझे उठाकर इसी हवेली में लाया था उसके बात क्या हुआ बोलो उसके बात क्या हुआ मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ मैं दर्वाज़ा खोल कर तुम्हारी दर बढ़ा था तुम्हें काबू में करने ना चाहा तुम किसी तरह से बचकर भाग निकली पोर खुम्हें कर व्े बताता श्रता इसे ब्रोदे तुम्हें किसी तरज़ी अथ एर द उना पोर भावibly एर व Uns officer I कि य हैं रहे remember जहन से बुद wrapper नहीं के अपनी है और फिर तुमने मेरी लाश को हवेली की पिछले हिस्से में तबा दिया, ताकि कोई इस राज को जानना सके हाँ, एक बार पहले तुम्हें मौत के खाटी तबारा था, आज उस सबूत का फिर से खतम कर दूँगा कोई है, रोश्णी, रोश्णी यॉर अनर अरेस्ट, आप फिरासत में है, ये सब जूट है, साजिश है मैं सब कुछ सुन चुका हूँ, अभी अभी आपने खुद अपने जुर्म का इकबाल किया है, बाकि सफाई अदालत में पेश करना सफाई, अरेस्ट कर लो इनको, हर जाओ, हर जाओ, अरे, ये तो मर गया, इस्पेक्टर, सफाई, उदर से तू, देखो समल, आये इस तरह, आज देखो मैं आपका बहुत ऐसान मन दूँ आशाजी, आपकी वज़े से मैंने अपनी चंदा के खून का बदला ले लिया, लेकिन आपको ये सब बाते कैसे मालूम हुई जोने खुद नहीं जानता था, इस मन्हुस जगह पे चंदा की लाश को कहा दबाया गया, ये आपको किसे माल चंदा का अंत ठाको के अलावार कोई नहीं जानता था, ये आपने कैसे जान लिया, आपके चेहरे पे ये चीफ मुसको राहट, आप छुप क्यूं है, मेरी बात का जवाब दीजिए, बिने बाबू, माप कीजी का बिने बाबू, रास्ते में तुफान के कारण मुझे आन आप खामोश क्यों है बिने बाबू, वो आई थी, कौन, चंदा, क्या, वो मुझे बुला रही है, वो मुझे बुला रही है, वो मुझे बुला रही है, बिने बाबू, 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 बिने हाजारी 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 हाजार हाज़ा पाज़ा चंदा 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 और इस तरह मेरे पिछले जनम कान दुगा उस जनम में मुझे मेरी चंदा नहीं मिल सकी लेकिन जानते प्रकाश मरते समय मेरी यह इच्छा थी कि अगले जनम में मुझे जन्दा जरू मिले साहब कोई मदनलाल जी ने गाड़ी भेजी है आपको लेने के लिए सुभ्य होगी यह मदनलाल कौन है यार माने फसा दिया किस लो बेटे सुना है तुमारी कंपनी यहां फाइस्टार हुटल बनाने वाली है जी अंकल कोशित तो है यहां की जो पुरानी हवेली है उसे हम आओ बेटी आओ सुनिए यह हमारी बेटी संधिया है तुम्हे पसंद है ना बिटे चलम चलम से चलम की यहां से अखिया तेरी माठ निहारे कितनी सावत में बेटी कई बहारे कुछ कुछ सिर्ण कुछ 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 कर दो